चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ मैथ्स की एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है एक स्क्वायर पार्क है, एक स्क्वायर पार्क है, हमने इसका एरिया फाइंड आउट करना है। हमारे इस स्क्वायर पार्क का पेरीमीटर है 320 मीटर, ठीक है। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, हमें स्क्वायर पार्क का पेरीमीटर गिवन है 320 मीटर, तो चलिए इसको यहां पर लिख लेते हैं, लिखते हैं perimeter of the square park is equals to 320 meter, ठीक है। तो हमें स्क्वायर पार्क का पेरीमीटर गिवन है 320 मीटर। स्क्वायर पार्क का जो पेरीमीटर होगा वो होगा उसका 4 इंटू साइड, है ना। आपने याद रखना है कि जो स्क्वायर होता है उसका पेरीमीटर होता है 4 इंटू साइड, क्योंकि हमारा जो पार्क है वो स्क्वायर है इसलिए इसका पेरीमीटर भी होगा 4 इंटू साइड, ठीक है। एंड जो पेरीमीटर है वो इक्वल्स टू 320 मीटर तो है ही है ना, ये तो हमें गिवन है ना। चलिए अब हम इस 4 को ना लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएंगे तो ये 320 मीटर के नीचे डिवाइड में चला जाएगा। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में 4 जो है वो साइड के साथ में मल्टीप्लाई हो रहा है, तो जब हम 4 को लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएंगे तो ये 320 मीटर के नीचे डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। तब लेफ्ट हैंड साइड में रह जाएगा side and right hand side में हो जाएगा 320 मीटर अपॉन 4, ठीक है। अब हमने 4 से 320 को डिवाइड करना है, ठीक है। तो हम 4 से 320 को डिवाइड करेंगे। अब देखिए 4 8 जो होता है 32, माइनस करने पर बचेगा 0, यहाँ पर बचा 0, 0 नीचे कैरी डाउन हो जाएगा। अब 4 0 जो होता है 0, तो ये कैंसिल आउट हो गया ना। वैसे भी हम इस 0 को यहाँ पर लगा सकते थे, ठीक है। तो जब हमने 4 से 320 को डिवाइड किया, जब हमने 4 से 320 को डिवाइड किया तो हमारे पास में आ गया 80, ठीक है। 4 से 320 को डिवाइड करने पर आएगा 80, तो हमारे पास में साइड ऑफ स्क्वायर आ जाएगा, साइड ऑफ स्क्वायर पार्क आ जाएगा 80 मीटर, ठीक है। तो हमारे स्क्वायर पार्क का साइड का लेंथ आ गया 80 मीटर। चलिए अब हम स्क्वायर पार्क के एरिया को फाइंड करते हैं, ठीक है। तो लिखते हैं area of the square park. अब देखिए स्क्वायर का जो एरिया होता है वो होता है साइड इंटू साइड, इसलिए स्क्वायर पार्क का भी एरिया हो जाएगा साइड इंटू साइड, ठीक है। तो आपने अच्छी तरीके से याद रखना है, स्क्वायर का एरिया होता है साइड इंटू साइड, इसलिए स्क्वायर पार्क का भी एरिया हो जाएगा साइड इंटू साइड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है साइड, ये जो साइड है वो स्क्वायर पार्क का साइड है। स्क्वायर पार्क का हमने साइड का लेंथ निकाला है 80 मीटर, ठीक है। तो साइड इंटू साइड हो जाएगा 80 मीटर इंटू 80 मीटर, है ना। साइड इंटू साइड हो जाएगा 80 मीटर इंटू 80 मीटर।
तो आपने याद रखना है स्क्वायर पार्क के साइड का लेंथ हमने यहाँ पर निकाल लिया है 80 मीटर, ठीक है। एरिया ऑफ स्क्वायर पार्क होता है साइड इंटू साइड, इसलिए साइड इंटू साइड हो जाएगा 80 मीटर इंटू 80 मीटर, ठीक है ना। अब देखिए एट एट जा होता है 64, यहाँ पर एक जीरो है, यहाँ पर दूसरा जीरो है, तो यहाँ पर दो जीरो लगेंगे, ठीक है। तो 80 इंटू 80 हो जाएगा 6400 एंड मीटर इंटू मीटर हो जाएगा मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर हमारे पास में एरिया ऑफ स्क्वायर पार्क आ गया 6400 मीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन में हमसे कहा गया था कि हमने स्क्वायर पार्क का एरिया फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पर हमने स्क्वायर पार्क का एरिया फाइंड आउट कर लिया जो कि आया 6400 मीटर स्क्वायर। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।